चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम डिस्कस करेंगे buyback of shares. Buyback of share समझने के लिए सबसे पहले हम एक नॉर्मल केस को डिस्कस करते हैं कि नॉर्मली क्या होता है। नॉर्मली कि एक इन्वेस्टर होता है जो कि कंपनी में इन्वेस्टमेंट करता है, यानी कि कंपनी को पैसे देता है, परचेस प्राइस जो कहलाता है, और कंपनी उसे शेयर्स दे देती है। तो आपके पास कुछ पैसे खाली पड़े हैं तो आपने इन्वेस्टमेंट कर दी कंपनी में, यानी कि कंपनी को पैसे दे दिए और कंपनी ने आपको शेयर्स दे दिए। बायबैक का केस कैसा होता है? बायबैक में इसका एग्जैक्ट अपोजिट होता है, मतलब ये जो ट्रांजैक्शन हुआ उसका अपोजिट होने वाला है, यानी कि आप शेयर्स कंपनी को वापस कर दोगे और कंपनी आपको पैसे दे देगी। ये पैसे कहलाएंगे बायबैक प्राइस। तो आपने जो शेयर्स लिए थे कंपनी से, आपने वो शेयर्स कंपनी को लौटा दिए और कंपनी ने कुछ पैसे आपको दिए, ये पैसे हैं बायबैक प्राइस। अब जैसे कि यहाँ पे कंपनी ने आपको पैसे दिए, बायबैक प्राइस में क्या हो रहा है, कंपनी पैसे निकाल के दे रही है इन्वेस्टर्स को, तो पैसे लाती कहाँ से? तो यूजुअली कंपनीज के पास सरप्लस कैश अवेलेबल रहता है, मतलब बहुत सारा कैश अवेलेबल है जो कि सरप्लस है, यानी कि रिक्वायरमेंट से ज़्यादा। तो सोचते हैं कि सिंस सरप्लस कैश अवेलेबल है तो हम ये पैसों को वापस कर देते हैं इन्वेस्टर्स को और अपने शेयर्स वापस ले लेते हैं। Buyback is also known as repurchase. तो कहीं अगर आपको शेयर रीपर्चेस्ड इस तरीके से भी दिखेगा, इसका मतलब वो बायबैक की बात कर रहा है, यानी कि शेयर्स बायबैक। तो बायबैक का मतलब रीपर्चेज भी होता है। अब बायबैक का इफेक्ट क्या पड़ता है, तो बायबैक का इफेक्ट डिस्कस करते हैं। सबसे पहले दिया हुआ है कि नंबर ऑफ आउटस्टैंडिंग शेयर्स, ये ओ एस का मतलब है आउटस्टैंडिंग, तो number of outstanding shares in the market कम हो जाते हैं। ऑब्वियस सी बात है कि अगर मार्केट में सौ शेयर्स थे इशूड, कोई कंपनी है जिसके मार्केट में सौ शेयर इशू थे, अब कंपनी ने उसमें से दस शेयर बायबैक कर लिए, तो मार्केट में कितने शेयर्स बचे, तो मार्केट में नाइन्टी शेयर्स बचे, है ना। शेयर्स जो मार्केट में वो कम हो गए। प्रमोटर का होल्डिंग परसेंटेज बढ़ गया। ये वाला पॉइंट ध्यान से सुनना कि प्रमोटर का जो होल्डिंग परसेंटेज है वो बढ़ गया, ठीक है। इसका मतलब ये निकल रहा है कि प्रमोटर कौन होते हैं, तो प्रमोटर ऐसे इन्वेस्टर्स होते हैं जिन्होंने कंपनी जब शुरू की थी तो कंपनी में पैसा लगाया था। कोई नई नवेली कंपनी होती है, मतलब न्यूली फॉर्म्ड कंपनी, तो उसमें तो पब्लिक ट्रस्ट नहीं करेगी। तो उसमें क्या होता है कि वो जो बिज़नेस है उसको चालू करने के लिए जो पैसा है वो कंपनी के ओनर्स जो कि प्रमोटर्स कहलाते हैं वो लगाते हैं कंपनी में। तो उन्होंने कुछ पैसा लगाया होगा प्रमोटर्स ने, तो पैसा लगाया होगा तो कंपनी ने उनको एक शेयर दिए होंगे उसके, वो कहलाता है प्रमोटर होल्डिंग। मतलब कंपनी के अंदर में कंपनी को जिन्होंने शुरू किया उनके पास कितने शेयर्स हैं, यानी कि उनका होल्डिंग परसेंटेज कितना है। ये पूरे कंपनी के टेन परसेंट होल्डिंग है, ट्वेंटी परसेंट होल्डिंग है, थर्टी परसेंट होल्डिंग है, what ever the case में भी। तो प्रमोटर होल्डिंग बढ़ जाती है बायबैक के कारण, ये एक्सप्लेन कर रहा हूँ, इसका एक एग्जांपल लेता हूँ।
कि कंपनी के 100 शेयर्स मार्केट में इशूड थे, मतलब 100 शेयर्स मार्केट में इशू किए गए थे और 10 शेयर्स प्रमोटर के हाथ में थे। ठीक है, 10 शेयर प्रमोटर के हाथ में थे और बाकी जो 90 शेयर्स हैं वो किसी और पब्लिक के हाथ में थे, कोई और इन्वेस्टर्स थे। और 10 शेयर्स जो थे 100 में से, यानी कि 10% प्रमोटर के पास थे, तो मेरा प्रमोटर होल्डिंग परसेंटेज होता 10%। कंपनी ने डिसाइड किया कि हम 20 शेयर्स बायबैक कर लेंगे, तो 100 शेयर्स थे उसमें से 20 शेयर्स बायबैक कर लिया। बायबैक करके कंपनी करती क्या है, तो जैसे शेयर्स वापस बायबैक कर लिया तो उसको फाड़ फोड़ के फेंक दिया, यानी कि जो शेयर सर्टिफिकेट है उसको सीज टू एग्जिस्ट कर दिया, यानी कि उसको कैंसिल कर दिया, जला दिया, जो भी मतलब उसको ख़त्म कर दिया। तो अगर 100 शेयर्स कंपनी के थे, 20 शेयर्स बायबैक हो जाएंगे तो बचे कितने शेयर्स, तो बचे 80 शेयर्स। इन ऑल 80 शेयर्स अब कंपनी के हैं। अब देखो प्रमोटर के पास पहले कितने शेयर्स थे, प्रमोटर के पास पहले भी 10 शेयर्स थे और बायबैक के बाद भी प्रमोटर के पास 10 ही शेयर्स बचे। लेकिन अगर अभी आप प्रमोटर का होल्डिंग परसेंटेज निकालेंगे तो प्रमोटर का होल्डिंग परसेंटेज आएगा 10 upon eighty into hundred, which will be like 12.5 percentage. तो प्रमोटर का होल्डिंग परसेंटेज पहले 10% था और अभी 12.5 परसेंटेज हो गया, यानी कि प्रमोटर का होल्डिंग परसेंटेज बढ़ गया। और अगर नंबर ऑफ शेयर्स की बात करूंगा तो प्रमोटर के पास पहले भी 10 शेयर थे और अभी भी 10 शेयर ही हैं, तो उसमें कोई बदलाव नहीं आएगा। तो ये पॉइंट समझना बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों कि बायबैक का इफेक्ट प्रमोटर होल्डिंग पे परसेंटेज पे पड़ता है, ना कि नंबर ऑफ शेयर्स पे। यानी कि अगर बायबैक होंगे शेयर्स तो प्रमोटर का होल्डिंग परसेंटेज बढ़ जाएगा। ठीक है, तीसरा पॉइंट है if the earning etcetera remain same then EPS भी बढ़ जाएगा, तो अर्निंग पर शेयर वगैरह भी बढ़ जाता है Buyback of Shares के कारण, अगर अर्निंग प्री बायबैक और पोस्ट बायबैक सेम है। ठीक है, तो चलिए इसका एक क्वेश्चन देख लेते हैं। Rahul limited has surplus cash of 100 lakhs and wants to distribute 27% of it to the shareholders. The company decides to buy back the shares. तो कंपनी के पास 100 लाख रुपए सरप्लस कैश अवेलेबल है, एक्स्ट्रा कैश है, तो इसमें से 27% कंपनी चाह रही है, यानी कि राहुल लिमिटेड चाह रही है कि हम शेयर होल्डर को दे दें, यानी कि शेयर्स बाय बैक कर लें। ठीक है, यानी कि कुल मिला के 27 लाख का बाय बैक करना चाह रहे हैं। The finance manager of the company estimate that its share price after repurchase, share price after repurchase is likely to be 10% above the buyback price.
If the buyback route is taken. इसका मतलब शेयर प्राइस जो मार्केट में चल रही होगी बायबैक के बाद वो अराउंड, अराउंड क्यों, क्योंकि एस्टिमेट लगा रहा है, अराउंड होगी बायबैक प्राइस जो आपने सेट की है प्लस कर देंगे उसमें टेन परसेंट की बायबैक प्राइस, वो शेयर की प्राइस हो सकती है आफ्टर रीपर्चेज। आफ्टर रीपर्चेज तो जैसा मैं समझा रहा था कि बायबैक का मतलब ही रीपर्चेज होता है, यानी कि after buyback. The number of shares outstanding at present, मतलब बायबैक हुआ नहीं अभी तक, अभी टेन लाख शेयर्स आउटस्टैंडिंग है और करंट ईपीएस रुपीज़ थ्री लिखा हुआ है। You are required to determine the price at which the shares can be repurchased. तो price at which the share can be repurchase का कुल मिला के मतलब है बायबैक प्राइस, कि कंपनी ने बायबैक प्राइस क्या सेट किया, यानी कि अगर एक शेयर कंपनी को वापस मिलता है यानी कि बायबैक होता है तो कंपनी उसके पीछे कितना पैसा देगी, दैट्स योर बायबैक प्राइस। तो वो कितना है, if the market capitalisation of the company should be दो सौ दस लाख आफ्टर बायबैक। चलिए डिस्कस करते हैं। हमको सबसे पहले दिया हुआ कि बायबैक शेयर्स का अमाउंट कितना है, तो buyback of the shares amount is equal to hundred lakh multiply by twenty seven percentage, यानी कि रुपीज़ ट्वेंटी सेवन लाख। तो कंपनी चाह रही है कि रुपीज़ ट्वेंटी सेवन लाख का बायबैक हो। पोस्ट बायबैक शेयर प्राइस के बारे में दिया हुआ है कि जो भी बायबैक प्राइस आपने सेट की है plus ten percent of buyback price. Number of outstanding shares company के हैं टेन लाख शेयर्स, ईपीएस है कंपनी का रुपीज़ थ्री पर शेयर। तो अगर ईपीएस भी है अपने पास और नंबर ऑफ आउटस्टैंडिंग शेयर्स भी है तो प्री बायबैक मतलब बायबैक होने से पहले का ई एफ और ई एस एच कितना होगा, वो होगा EPS into number of shares which is rupees three per share into ten lakh which is rupees thirty lakh. तो प्री बायबैक मतलब बायबैक होने के पहले ई एफ और ई एस एच यानी earning available for equity share holder कितना होगा, तो वो होगा थर्टी लाख रुपीज़। अब हमें बायबैक प्राइस निकालना है। अगर पोस्ट बायबैक मार्केट कैप होना चाहिए टू हंड्रेड टेन लाख रुपीज़, तो जो हमको निकालना है विच इज़ बायबैक प्राइस, उसको हम अज्यूम करेंगे कि वो एक्स है। तो let buyback price is equal to rupees X per share. अब हम पहली कैलकुलेशन करेंगे कि since buyback amount rupees twenty seven lakh है तो बायबैक प्राइस जो आप सेट करोगे multiply by number of buyback shares आना चाहिए आपका ट्वेंटी सेवन लाख, ठीक है। क्योंकि बायबैक अमाउंट बनता कैसे है, बायबैक अमाउंट बनता है buyback price into buyback share से, यानी कि rupees X per share multiply by buyback share is equal to rupees twenty seven lakh. तो बायबैक आप कितने शेयर्स करोगे, तो मैं करूँगा twenty seven lakh upon X shares. तो पहला कैलकुलेशन आ गया कि बायबैक शेयर्स यानी कि number of shares to be bought back is equal to twenty seven lakh upon X.
अब पोस्ट बायबैक शेयर प्राइस की बात करते हैं। पोस्ट बायबैक शेयर प्राइस के बारे में लिखा हुआ है कि बायबैक प्राइस जो आप सेट करोगे उसमें टेन परसेंट जोड़ देना, तो x plus ten percent of x यानी कि x plus point one zero x यानी कि rupees one point one zero x per share post buyback share की प्राइस एस्टिमेटेड है। अब पोस्ट बायबैक मार्केट कैपिटलाइजेशन की बात चल रही है। अब ये मार्केट कैप क्या होता है? तो मार्केट कैप कुछ नहीं होता, इसमें आप number of shares in the market जो है उसको मल्टीप्लाई करते हो शेयर की प्राइस के साथ। तो जो भी मार्केट में शेयर की प्राइस चल रही है यानी कि एम पी एस यानी कि पी ज़ीरो, पी ज़ीरो को जब आप मल्टीप्लाई कर देते हो total number of share of the company, तो एक तरीके से कंपनी का वैल्यूएशन हो जाता है, हो जाता है ना। अगर एक शेयर आपने निकाला यानी कि एक शेयर की वैल्यू निकाली विच इज़ पी ज़ीरो, तो एक शेयर की प्राइस है, और एक शेयर की प्राइस को टोटल नंबर ऑफ शेयर से मल्टीप्लाई कर दोगे तो कंपनी का वैल्यूएशन हो जाएगा कि कंपनी की मार्केट वैल्यू कितनी है। तो कंपनी की मार्केट वैल्यू को ही कंपनी की मार्केट कैपिटलाइजेशन बोला जाता है। ये मार्केट कैपिटलाइजेशन वर्ड को मार्केट कैप भी बोलते हैं, कैप सी ए पी। तो कहीं अगर आपको मार्केट कैप दिख रहा है या फिर सिर्फ कैप दिख रहा है, कैप का मतलब कैपिटलाइजेशन, तो मार्केट कैप मतलब मार्केट कैपिटलाइजेशन, इसका कुल मिला के मतलब है कंपनी की मार्केट वैल्यू। तो सिंस यहाँ पे हम पोस्ट बायबैक मार्केट कैप की बात कर रहे हैं कि बायबैक हो जाने के बाद का market cap which is 210 lakh, तो हम हर चीज़ पोस्ट बायबैक लेंगे, यानी कि हम नंबर ऑफ शेयर्स भी पोस्ट बायबैक लेंगे और शेयर की प्राइस भी पोस्ट बायबैक लेंगे। Post buyback number of shares कितने रहेंगे? तो बायबैक हो जाने के बाद जो भी पहले नंबर ऑफ आउटस्टैंडिंग शेयर्स थे उसमें से बायबैक शेयर्स कम हो चुके होंगे। जो मैंने अपना एग्जांपल लिया था कि 100 शेयर्स में से कंपनी ने 20 शेयर्स बायबैक कर लिए, जब मैं प्रोमोटर समझा रहा था, तो कंपनी ने 100 शेयर में से 20 शेयर बायबैक कर लिए तो 80 शेयर्स बचे। तो 80 कैसे आया? 100 माइनस 20। वही यहाँ पर भी करेंगे कि नंबर ऑफ आउटस्टैंडिंग शेयर्स में से बायबैक शेयर्स माइनस कर देंगे तो post buyback number of shares आ जाएगा। और पोस्ट बायबैक शेयर की प्राइस तो ये अभी हमने कैलकुलेट किया कि जो कि 1.10x के बराबर होगी, this should be equal to 210 lakh. तो यहाँ पे हम फिगर्स को सब्सटीट्यूट करेंगे which will be like 10 lakh shares minus 27 lakh by x shares into 1.10x is equal to 210 lakh. ऐसे सॉल्व करेंगे, एक्स और एक्स कट जाएगा, फाइनली आएगा 11 lakh x minus 29.7 lakh which is equal to 210 lakh. तो बायबैक की प्राइस आ जाएगी यानी कि एक्स आ जाएगा 21.79 रुपीज़ पर शेयर, तो रुपीज़ 21.79 पर शेयर। ये आ गया बायबैक का प्राइस 21.79 पर share. The number of shares to that can be repurchased, the number of shares that can be repurchase का मतलब है बायबैक शेयर्स।
तो नंबर ऑफ बायबैक शेयर्स कैसे निकलेगा? तो जो हमारा इक्वेशन था कि buyback shares is equal to twenty seven lakh by X, अब एक्स की वैल्यू डाल देंगे which is rupees twenty seven lakh upon rupees twenty one point seven nine पर शेयर, तो आंसर आ जाएगा one two three nine one zero shares. मेरा सजेशन इज ट्वेंटी सेवन लाख को कंप्लीट लिखो, यानी कि जीरोस के साथ, तो एग्जैक्ट आंसर आएगा one two three nine one zero shares. और इसे राउंड ऑफ करना क्योंकि शेयर्स कभी भी डेसिमल में परचेज सेल यानी कि ट्रेड नहीं होते। One two three nine one zero. Third है the impact of the share repurchase on the EPS, यानी कि शेयर बायबैक का क्या इम्पैक्ट पड़ेगा ईपीएस पे, assuming that the net income is the same. Net income, net income का मतलब होता है ई एफ और ई एस एच। मैं जब आपको इनकम स्टेटमेंट पढ़ा रहा था, यानी कि जब मैं आपको इनकम स्टेटमेंट का पूरा फॉर्मेट लिखा रहा था, जब मुझे ई पी एस सिखाना था, तब वहाँ पे मैं एक एक वर्ड को डिटेल में आपको एनालिसिस करके बता रहा था कि उसे क्या-क्या बोला जाता है। वहाँ पर मैंने ई एफ और ई एस एच बताया था कि ई एफ और ई एस एच को नेट इनकम भी कहते हैं। अगर आपको रिकॉल हो गया तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं हो रहा है तो इस वीडियो को यहीं पे पॉज कीजिए दो मिनट के लिए, जाइए अपने नोट्स को रिफ़र कीजिए, मतलब अपनी नोटबुक में वो वाला इनकम स्टेटमेंट खोलिए जो मैंने लिखवाया था। वहाँ पे आपको दिखेगा कि ई एफ और ई एस एच के नीचे लिखा हुआ नेट इनकम, ठीक है। फिर इस वीडियो को रिज्यूम कीजिए। मैं आगे बढ़ रहा हूँ। तो नेट इनकम का मतलब ई एफ और ई एस एच मैंने बताया था। अब क्वेश्चन कह रहा है कि the net income will be same, यानी कि नेट इनकम इज सेम का मतलब ये है कि जो प्री बायबैक ई एफ और ई एस एच होगा वही पोस्ट बायबैक ई एफ और ई एस एच होगा। हमने थोड़ी देर पहले प्री बायबैक ई एफ और ई एस एच निकाला था, ये देखिए प्री बायबैक ई एफ और E S H thirty lakh rupees. मतलब क्वेश्चन कह रहा है कि यही थर्टी लाख रुपीज़ जो है प्री बायबैक ई एफ और ई एस एच, वही आपका पोस्ट बायबैक ई एफ और ई एस एच रहेगा। अब अगर मुझे ई पी एस निकालना है तो ई पी एस का फॉर्मूला मुझे पता है, ई एफ और E S H upon number of equity shares, ये तो मैं पढ़ चुका हूँ। तो अब मुझे अगर पोस्ट बायबैक ई पी एस निकालना है तो मैं हर चीज़ पोस्ट बायबैक लूँगा, यानी कि ई एफ और ई एस एच को भी पोस्ट बायबैक लूँगा और नंबर ऑफ इक्विटी शेयर्स को भी पोस्ट बायबैक लूँगा। सिंस मेरा पोस्ट बायबैक ई एफ और ई एस एच और प्री बायबैक ई एफ और ई एस एच सेम है तो यहाँ पे मैं थर्टी लाख रुपीज़ ले लूँगा और post buyback number of equity shares मैं डिनोमिनेटर में लूँगा, जो कि होगा दस lakh shares minus one two three nine one zero shares. तो इतने शेयर्स मैंने बायबैक कर लिए one two three nine one zero shares, तो बचे कितने? तो बचे eight seven six zero nine zero shares. तो thirty lakh upon ten lakh minus one two three nine one zero, यानी कि eight seven six zero nine zero shares. तो आपका आंसर आ जाएगा three point four three पर शेयर।
तो EPS of Rahul limited increases to 3.43। Increases इसलिए क्योंकि अगर आप देखोगे तो पहले इसका थ्री रुपीज़ पर शेयर था ईपीएस बायबैक के पहले, और बायबैक के बाद 3.43 हो गया, तो ये इंक्रीज हो गया। अब यहाँ पे दो चीज़ें लिखी हुई है, इफेक्ट 1 एंड इफेक्ट 3। इफेक्ट 1 का मतलब मैंने थोड़ी देर पहले आपको समझाया था कि बायबैक का इफेक्ट क्या-क्या पड़ता है। जहाँ पे पहला पॉइंट मैंने पढ़ाया था, यहाँ पे पहला पॉइंट था कि number of outstanding shares market में कम हो जाते हैं। तो ये मैंने क्वेश्चन के साथ भी प्रूव कर दिया कि सिंस कंपनी ने बायबैक कर लिए शेयर्स, तो पहले 10 लाख शेयर्स थे मार्केट में और अभी eight lakh seventy six thousand ninety shares ही बचे हैं, तो नंबर ऑफ शेयर्स तो कम हो गए। और इफेक्ट 3 मैंने बताया था कि अगर अर्निंग वगैरह सेम है तो ईपीएस बढ़ जाएगा। तो हमें यहाँ पे क्वेश्चन में दिया हुआ है कि अर्निंग सेम है, ये देखिए pre buyback E F और E S H and post buyback E F और ई एस एच दोनों सेम है, तो अगर दोनों सेम रहेगा तो ईपीएस बढ़ जाएगा, तो ईपीएस बढ़ गया। तो इस तरीके से सॉल्व होता है आपका Buyback of Shares का क्वेश्चन। चलिए आगे बढ़ते हैं, एक और क्वेश्चन देख लेते हैं। Eager limited has a market capitalisation of rupees 1500 crore and the current market price of its shares is rupees 1500। तो मार्केट कैप यानी कि कंपनी की मार्केट वैल्यू यानी कि कंपनी की market price P zero multiply by number of shares आपको दिया हुआ है 1500 करोड़ रुपीस और कंपनी का 1500 रुपये यानी कि पी जीरो दिया हुआ है। It made a PAT of 200 crore and the board is considering a proposal to buy back 20% of the shares. तो पैट दिया हुआ है आपको 200 करोड़ और बाय बैक करना चाहते हैं 20% ऑफ द शेयर्स, मतलब जितने भी कंपनी में आउटस्टैंडिंग शेयर्स होंगे ना उसका 20% बाय बैक करना चाहते हैं at a premium of 10% to the current market price. Premium का मतलब एक्स्ट्रा, करंट मार्केट प्राइस में एक्स्ट्रा 10% जोड़ेंगे तो जो प्राइस आएगी वही आपकी बायबैक प्राइस होगी और उस बायबैक प्राइस पे कंपनी शेयर्स को बायबैक करना चाहती है। It plans to fund this through a 16% bank loan. मतलब थोड़ी देर पहले जब मैं आपको Buyback of Share समझा रहा था तो मैंने आपको कहा था कि कंपनी जो पैसा है बायबैक का वो लाती कहाँ से है, तो मैंने बताया था कि यूजुअली कंपनियों के पास जब सरप्लस कैश अवेलेबल होता है तो वो, वो पैसा यूज़ करती है बायबैक के लिए। मतलब कंपनी ने सामने वाला यानी कि इन्वेस्टर से तो शेयर ले लिए, अब इन्वेस्टर को पैसा तो देना पड़ेगा ना बायबैक प्राइस, तो बायबैक प्राइस कंपनी लाएगी कहाँ से, तो वो सरप्लस कैश के थ्रू लाएगी। बट यहाँ पे ऐसा कह रहा है कि कंपनी के पास सरप्लस कैश नहीं है, कंपनी लोन लेके बायबैक करेगी। तो ऐसा सिचुएशन आ गया है कि कंपनी के पास खुद के पास पैसा नहीं है, कंपनी जितना भी बायबैक करना चाहती है अमाउंट, बायबैक का जो शेयर्स का अमाउंट रहेगा उतने का लोन लेके इन्वेस्टर्स को पैसा देगी। You are required to calculate the post buyback earning per share यानी कि EPS. The company's corporate tax rate is 30%।
तो मार्केट कैपिटलाइजेशन, जिसे शॉर्ट में मार्केट कैप भी बोलते हैं, यानी कि P zero into number of share outstanding पंद्रह सौ करोड़ रुपए। करंट मार्केट प्राइस दिया हुआ है पी जीरो पंद्रह सौ रुपये पर शेयर, पैट दिया हुआ है दो सौ करोड़। बायबैक शेयर्स कितने रहेंगे, twenty percent of the number of share outstanding. Buyback price क्या रहेगा, तो बायबैक प्राइस रहेगा P zero plus ten percent premium, यानी कि P zero plus ten percent of P zero. M P S का मतलब मार्केट प्राइस पर शेयर, ठीक है, और पी जीरो दोनों का मतलब एक ही है। तो फंड दिस का मतलब क्या लिखा है, फंड दिस का मतलब लिखा है buyback shares amount will be equal to सोलह परसेंट बैंक लोन अमाउंट, यानी कि जिस प्राइस पर बायबैक करोगे और जितने शेयर्स आप बायबैक करोगे वो जो अमाउंट है, यानी कि आपके जेब से जो पैसा बायबैक के लिए जाएगा वो पैसा लोन के रूप में बैंक से आएगा, सोलह percent bank loan amount. Tax thirty percent दिया हुआ है, पोस्ट बायबैक ईपीएस निकालना है। नाउ कैलकुलेशंस करते हैं। सबसे पहले बायबैक प्राइस निकालेंगे। बायबैक प्राइस मतलब P zero plus ten percent of P zero, P zero पंद्रह सौ रुपये दिया हुआ है प्लस टेन परसेंट पंद्रह सौ, तो बायबैक प्राइस आ गया sixteen fifty one six five zero. अब मार्केट कैप दिया हुआ है आपको पंद्रह सौ करोड़ रुपए, यानी कि पंद्रह सौ रुपये पर share into number of share outstanding is equal to पंद्रह सौ करोड़, तो नंबर ऑफ शेयर आउटस्टैंडिंग आ गया एक crore shares. Buyback shares question कह रहा है कि जितने भी शेयर आउटस्टैंडिंग है यानी कि एक करोड़, उसका ट्वेंटी परसेंट बायबैक कर लेंगे, यानी कि ट्वेंटी लाख शेयर्स बायबैक करेंगे। ट्वेंटी लाख शेयर्स को आप बोल सकते हो zero point two zero crore shares. Since हमारे पास बहुत सारा डेटा करोड़ में, तो हम डेटा को कैलकुलेट तो करेंगे, फिर उसे करोड़ में कन्वर्ट करेंगे। तो बायबैक शेयर्स कितने आ गए, zero point two zero crore shares आ गए। अब बायबैक शेयर अमाउंट निकालेंगे। बायबैक शेयर अमाउंट निकलेगा buyback price into buyback shares, यानी कि सोलह सौ पचास रुपये पर share into point two zero crore shares, यानी कि तीन सौ तीस करोड़ रुपए। Therefore sixteen percent bank loan amount is equal to तीन सौ तीस करोड़ रुपये। मतलब कुल मिला के कंपनी क्या करेगी, कंपनी तीन सौ तीस करोड़ के शेयर्स बायबैक करेगी, यानी कि एक शेयर के पीछे कंपनी सोलह सौ पचास रुपये पे करेगी और ऐसे point two zero crore shares ले लेगी, यानी कि टोटल कंपनी के जेब से तीन सौ तीस करोड़ रुपये जाएगा। तो क्या कंपनी के पास तीन सौ तीस करोड़ रुपये हैं? नहीं। कंपनी तीन सौ तीस करोड़ ये वाले जो है ये कहाँ से लाएगी, तो बैंक से लोन लेगी तीन सौ तीस करोड़, तो कंपनी के पास पैसे आएंगे तीन सौ तीस करोड़ और ये पैसे चले जाएंगे इन्वेस्टर्स के पास, और कंपनी के पास क्या आएगा, तो कंपनी के पास शेयर्स बायबैक हो जाएगा। तो बैंक लोन का जो इंटरेस्ट है वो कितना आएगा, तो बैंक लोन पे इंटरेस्ट आएगा तीन सौ तीस करोड़ इंटू सिक्सटीन परसेंट, fifty two point eight zero crore का कंपनी इंटरेस्ट पे करेगी।
नाउ हमें निकालना है पोस्ट बायबैक ईपीएस। इतनी सारी कैलकुलेशन तो कर ली, लेकिन हमारा गोल क्या है? हमारा गोल है कि हमें पोस्ट बायबैक ईपीएस मिल जाए। पोस्ट बायबैक ईपीएस के लिए आपको दो चीज़ें चाहिए, एक चाहिए पोस्ट बायबैक ईएफ और ईएसएच और एक चाहिए post buyback number of equity shares. ठीक है, अब ये निकालने के लिए कुछ कैलकुलेशंस करनी पड़ेगी। पहले प्री बायबैक की बात करते हैं। प्री बायबैक यानी कि बिफोर बायबैक इनकम स्टेटमेंट का एक्सट्रैक्ट बनाते हैं तो हमको क्या पता चलेगा? हमको ये पता चलेगा कि सबसे पहले पीबीआईटी आता है, पीबीआईटी में से इंटरेस्ट प्री बायबैक माइनस होता है तो पीबीटी आता है। आप इस फिगर्स पे पहले फोकस मत करो, मैं जो फॉर्मेट बनाया उस पर फोकस करो। तो पहले पीबीआईटी लिखते हैं, फिर इंटरेस्ट माइनस करेंगे, तो इंटरेस्ट प्री बायबैक वाला माइनस करेंगे तो पीबीटी आएगा, profit before tax. Profit before tax में से tax at the thirty percent of PBT minus करेंगे तो पैट आएगा। ये जो फॉर्मेट है पीबीआईटी माइनस इंटरेस्ट इस पीबीटी माइनस टैक्स तो पैट, ये मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ। अब जो फिगर्स हैं उसका बैक कैलकुलेशन करेंगे, यानी कि रिवर्स कैलकुलेशन। हम स्टार्ट करेंगे 200 करोड़ से, क्योंकि हमको ये फिगर दिया हुआ है। ठीक है, 200 करोड़ जो है वो कुल मिला के क्या है, वो है 70% ऑफ पीबीटी। क्यों? क्योंकि 30% अगर आप टैक्स पे करोगे पीबीटी पे तो बचा हुआ पोर्शन 70% पीबीटी का आएगा, यानी कि 70% of PBT is equal to PAT, यानी कि 200 करोड़ अपॉन 70% करेंगे तो पीबीटी आ जाएगा। तो इस तरीके से मेरा जो पहला कैलकुलेशन है, मैंने यहाँ पे कैलकुलेशन को सीरियल नंबर दिया हुआ है, तो ध्यान दीजिएगा पहला सीरियल नंबर है ये, यानी कि पीबीटी which is 285.7143 crore. तो सबसे पहले आपका पीबीटी आ जाएगा। जैसे ही आपका पीबीटी आ गया, आपका टैक्स अमाउंट आ जाएगा। टैक्स अमाउंट सिंपली क्या निकलेगा, 285.7143 करोड़ मल्टीप्लाई बाय 30%, तो 85.7143 करोड़ आपका टैक्स आ जाएगा। और एक क्रॉस चेक भी हो जाएगा कि 285.7143 पीबीटी अगर है
और थर्टी परसेंट टैक्स पे करते हो।
तो पैट 200 करोड़ आना चाहिए और वो आ रहा है, तो करेक्टली निकालो आप। अब क्या करोगे, अब पीबीटी में इंटरेस्ट को ऐड बैक करोगे तो पीबीआईटी आएगा। तो यहाँ पे सबसे इम्पोर्टेंट बात जो ध्यान देने वाली वो ये है कि आपका जो इंटरेस्ट है जो कि प्री बायबैक, मतलब बायबैक होने का जो पहले इंटरेस्ट आपको पे करना है वो नील है। क्यों ऐसा मानेंगे? ऐसा इसलिए मानेंगे क्योंकि क्वेश्चन हमें ये कह रहा है कि बायबैक करने के लिए कंपनी लोन ले रही है। इसका मतलब ये निकलेगा कि अगर कंपनी बायबैक नहीं करती तो लोन भी नहीं लेती। यानी कि बायबैक करने से पहले की कंपनी की स्थिति क्या थी? बायबैक करने से पहले कंपनी की स्थिति ये थी कि कंपनी के पास कोई लोन नहीं था, लेकिन सिंस कंपनी को बायबैक करना है उसके लिए लोन लेगी, अगर लोन लोगे तो इंटरेस्ट भी पे करना पड़ेगा। तो हम यहाँ पे ये मानेंगे, यानी कि हम ये अज्यूम करेंगे ये कंपनी का प्री बायबैक इंटरेस्ट कुछ भी नहीं था और क्वेश्चन में ऐसा कुछ डेटा भी नहीं हमारे पास कि हमें बता सके कि कंपनी के पास लोन था बायबैक करने से पहले। तो हम यहाँ पे इसको नील ले लेंगे, जिसके कारण क्या होगा, आपका पीबीटी और पीबीआईटी सेम आ जाएगा which is two eighty five point seven one four three which is two eighty five point seven four three crore plus nil आपका पीबीआईटी आ जाएगा। ओके, तो ये कैलकुलेशन से हमारा पीबीआईटी आ गया। तो ये इनकम स्टेटमेंट बनाने का पर्पस था पीबीआईटी निकालना। तो अब हम पोस्ट बायबैक यानी कि बायबैक के बाद का इनकम स्टेटमेंट का एक्सट्रैक्ट बनाएंगे। अब हम यहाँ पे वही two eighty five point seven four three को राउंड ऑफ करके two eighty five point seven one crore use कर लेंगे। तो पुराना जो इनकम स्टेटमेंट बनाने का पर्पस था पीबीआईटी निकालना, अब इंटरेस्ट माइनस करेंगे। अब इंटरेस्ट जो हमने थोड़ी देर पहले कैलकुलेट किया कि सोलह परसेंट ऑफ तीन सौ तीस करोड़ इस fifty two point eight crore, वो आपको पे करना पड़ेगा क्योंकि बायबैक के बाद आपके पास कुछ लोन आ चुका है। तो पीबीटी आ जाएगा two three two point nine one crore. फिर टैक्स माइनस कर दोगे sixty nine point eight seven crore, तो पैट आ जाएगा one sixty three point zero four crore. फिर आप ट्रांसफर टू रिजर्व्स को नील अज्यूम करो क्योंकि डेटा नहीं है, तो पैट आफ्टर रिजर्व आ जाएगा one sixty three point zero four crore. Question में प्रेफरेंस डिविडेंड का भी कोई डेटा नहीं है तो अज्यूम करेंगे नील, तो आपका ई एफ और E S H post buyback आ जाएगा one sixty three point zero four crore. तो मेरा जो न्यूमरेटर है, न्यूमरेटर यानी कि ये वाला, ये तो आ चुका है which is one sixty three point zero four crore rupees. अब मुझे number of shares post buyback यानी कि डिनोमिनेटर निकालना है which is one crore shares minus point two zero crore shares, तो this is point eight zero crore shares. तो न्यूमरेटर आ चुका है, डिनोमिनेटर आ चुका है। पोस्ट बायबैक ईपीएस आ जाएगा one sixty three point zero four crore upon point eight zero crore shares यानी कि two zero three point eight zero पर शेयर। तो इस तरीके से सॉल्व होता है Buyback of Shares का क्वेश्चन, जहां पे आप लोन लेके शेयर्स बायबैक करते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम डिस्कस करेंगे Bonus Shares का कंसेप्ट। Bonus Shares में क्या होता है, जैसे कि इन्वेस्टर है यानी कि जिसने कंपनी को पैसे दिए हुए हैं और कंपनी के शेयर्स लिए हुए हैं, यानी कि वो कंपनी का एक एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर है। कंपनी उसे एक्स्ट्रा शेयर्स दे देती है फ्री ऑफ कॉस्ट। यही free of cost extra shares को बोला जाता है Bonus Shares। यानी कि Bonus Shares की परचेस प्राइस इस इन्वेस्टर के लिए होने वाली है नील। तो अगर मैं कंपनी का शेयर होल्डर हूँ, कंपनी ने बोला कि कुछ एक्स्ट्रा शेयर्स ले लो, इसके पीछे कोई पैसा मत देना, बस शेयर्स रख लो, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हुआ, तो यहाँ पे बेसिकली मुझे शेयर्स मिल गए और मेरे जेब से पैसा नहीं गया। इस प्रोसेस को बोला था कैपिटलाइजेशन ऑफ प्रॉफिट्स।
यानी कि कंपनी कहीं ना कहीं से तो पैसा लाएगी ना, यानी कि बुक्स में एंट्री क्या पास करेगी। आपको पता है कि डबल एंट्री अकाउंटिंग सिस्टम में दो अकाउंट्स हिट होंगे, यानी कि दो, एक अकाउंट डेबिट होगा, एक अकाउंट क्रेडिट होगा। तो सिंस कंपनी ने न्यू शेयर्स इशू किए एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर को, तो मतलब क्रेडिट साइड में तो इक्विटी शेयर कैपिटल या preference share capital whatever the case में भी आएगा, यानी कि शेयर कैपिटल तो क्रेडिट होगा, लेकिन डेबिट क्या होगा? नॉर्मल केस में डेबिट क्या होता है? तो नॉर्मल केस में डेबिट होगा कैश अकाउंट या बैंक अकाउंट, क्योंकि नॉर्मल ट्रांजैक्शन क्या होता है कि कंपनी को पैसे आए और कंपनी ने शेयर्स दिए, तो कंपनी को पैसे आए तो बैंक अकाउंट या कैश अकाउंट डेबिट होगा और शेयर कैपिटल क्रेडिट होगा। लेकिन Bonus Shares के केस में क्रेडिट तो होगा शेयर कैपिटल, लेकिन आप सामने वाले से यानी कि इन्वेस्टर से कुछ पैसा ले ही नहीं रहे हो, तो सिंस पैसा नहीं ले रहे हो कुछ तो डेबिट करना पड़ेगा, तो आप डेबिट करोगे रिजर्व्स। जो रिजर्व्स आपने प्रॉफिट से क्रिएट किए थे वो रिजर्व्स को आप डेबिट करोगे और क्रेडिट करोगे शेयर कैपिटल को। प्रॉफिट से क्रिएट किए जाते हैं रिजर्व्स, ये एविडेंट है इनकम स्टेटमेंट से, जहाँ पे आपका पैट आता है जिसमें से आप पैट के बाद माइनस करते हैं ट्रांसफर्स टू रिजर्व अकाउंट। इनके रिजर्व्स कहाँ से क्रिएट होते हैं? तो रिजर्व्स क्रिएट होते हैं प्रॉफिट से। तो सिंस यहाँ पे जब आप रिजर्व को डेबिट कर रहे हो, एक तरीके से आप प्रॉफिट को डेबिट कर रहे हो, तो मुझे बोलना चाहिए प्रॉफिट अकाउंट डेबिट, यानी कि profit and loss account debit to share capital, यानी कि जो मेरा प्रॉफिट है अब वो शेयर कैपिटल बन चुका है। तो मेरा प्रॉफिट अगर शेयर कैपिटल बन जाएगा तो मैं उसको कहूँगा कैपिटलाइजेशन ऑफ प्रॉफिट्स। तो इसका मतलब ये हुआ कि रिजर्व्स के थ्रू आपने Bonus Shares इशू किए, ठीक है। इफेक्ट क्या पड़ता है Bonus Shares से? तो इफेक्ट ये पड़ता है कि जो number of shares in the market है वो बढ़ जाता है। तो मार्केट में अगर 100 शेयर्स की ट्रेडिंग हो रही है और 20 शेयर्स और बोनस के रूप में आ गया मार्केट में, तो टोटल मार्केट में शेयर्स हो जाएंगे 120, ठीक है। आइए इसका क्वेश्चन देख लेते हैं। Trupti company limited promoted by a multinational group International Inc is listed on the stock exchange holding 84% that is 63 lakh shares. तो इस लाइन को मैं दो भाग में ब्रेक कर रहा हूँ। पहला भाग है कि Trupti company limited promoted by a multinational group यानी कि इंटरनेशनल इंक। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये कि इंटरनेशनल एक अपने आप में एक कंपनी है और इस कंपनी ने एक कंपनी दूसरी कंपनी स्टार्ट की है तृप्ति कंपनी लिमिटेड, यानी कि इंटरनेशनल इंक एक इन्वेस्टर है यानी कि प्रमोटर है।
जिसने एक दूसरी कंपनी चालू की है तृप्ति कंपनी लिमिटेड। तो क्या एक कंपनी दूसरी कंपनी के इन्वेस्टर बन सकती है? हाँ बन सकती है। तो यहाँ पे ऐसा हो रहा है कि इंटरनेशनल इंक एक दूसरी कंपनी है, लेकिन हमारे केस में वो एक तरीके का प्रमोटर का काम कर रहा है जो कि तृप्ति कंपनी लिमिटेड का है। तो दूसरा लाइन है स्टॉक एक्सचेंज होल्डिंग 84% यानी कि 63 लाख। इसका मतलब ये है कि इस प्रमोटर के पास यानी कि इंटरनेशनल इंक के पास 84% शेयर्स हैं तृप्ति कंपनी लिमिटेड के, जो कि हैं 63 लाख शेयर्स। तो इंटरनेशनल इंक अपने आप में एक कंपनी है जो कि दूसरी कंपनी के एक इन्वेस्टर है यानी कि प्रमोटर है। और कितने शेयर्स है उसके पास? तो 84% शेयर्स हैं यानी कि 63 लाख शेयर्स हैं। तो प्रमोटर होल्डिंग परसेंटेज में बोलें तो 84% और प्रमोटर होल्डिंग शेयर्स में बोलें तो 63 लाख शेयर्स। ठीक है, ये डिस्कस हो गया। अब आगे बढ़ते हैं। प्रॉफिट आफ्टर टैक्स दिया हुआ है 4.1 crore rupees, free float market cap दिया हुआ है 19.2 करोड़। तो ये फ्री फ्लोट मार्केट कैप क्या होता है मैं एक्सप्लेन करूंगा। As per the SEBI guidelines, promoters have to restrict their holding to 75% to avoid delisting from the stock exchange. तो सेबी एक रेगुलेटरी बॉडी है जो कि स्टॉक एक्सचेंज में गाइडलाइंस और रूल्स एंड रेगुलेशंस लेके आती है। तो सेबी का ये कहना है कि किसी भी कंपनी को जो कि लिस्टेड है उसके अंदर में जो प्रमोटर्स हैं यानी कि कंपनी के ओनर्स हैं उनके पास 75% तक की प्रमोटर होल्डिंग होनी चाहिए। मतलब हमारा यहाँ पे प्रमोटर होल्डिंग है 84 परसेंटेज, 84% नहीं होना चाहिए, ये 75% होना चाहिए। तो board of directors has decided not to delist the share but to comply with the SEBI guidelines by issuing bonus shares to minority shareholder while maintaining the same P ratio. तो जो कंपनी का बीओडी है यानी कि बोर्ड ऑफ डायरेक्टर है, उसने डिसाइड किया कि हम Bonus Shares इशू करेंगे माइनॉरिटी शेयर होल्डर को। तो कौन होंगे minority share holder? Minority share holder का यहाँ पे मतलब है कि प्रमोटर को छोड़ के बाकी सारे के सारे शेयर होल्डर। प्रमोटर के पास यहाँ पे 84% शेयर्स हैं, तो बचा कितना? 16%। तो जो भी 16% का जो शेयर जिसके भी पास है वो सारे के सारे कहलाएंगे माइनॉरिटी शेयर होल्डर्स, और उन माइनॉरिटी शेयर होल्डर्स को कंपनी Bonus Share इशू कर देगी। ठीक है, कैलकुलेट द पी रेशियो। तो स्टेप बाय स्टेप चलते हैं। तो पहला दो पार्ट तो देख लिए, प्रमोटर होल्डिंग परसेंटेज और प्रमोटर होल्डिंग शेयर्स। अब पैट दिया हुआ है 4.8 crore rupees, free float market cap दिया हुआ है। तो जैसा कि मैंने आपको एक्सप्लेन किया था अर्लियर लेक्चर्स में कि मार्केट कैप का मतलब होता है कंपनी की मार्केट वैल्यू, यानी कि number of shares into P zero यानी कि एमपीएस। फ्री फ्लोट का क्या मतलब है? फ्री फ्लोट का मतलब ये है कि टोटल नंबर ऑफ शेयर्स में जब प्रमोटर के होल्डिंग शेयर्स माइनस हो जाते हैं, यानी कि कंपनी का मैं ओनर हूँ, मेरे पास मान के चलो टेन शेयर्स है और टोटल कंपनी में सौ शेयर्स हैं। तो सौ शेयर में से टेन शेयर तो मेरे पास हैं। मैं सिंस कंपनी का ओनर हूँ, मैं तो कभी भी नहीं चाहूँगा कि कंपनी को एग्जिट कर दूँ, यानी कि ये शेयर बेच दूँ, है ना। मैं तो चाहूँगा मैं कंपनी मैंने चालू की है तो कंपनी में मैं हमेशा एक शेयर होल्डर यानी कि इन्वेस्टर बना रहा हूँ। तो अगर इस सौ शेयर्स में से दस शेयर मेरे पास हैं तो मैं कभी भी नहीं चाहूँगा कि दस शेयर मैं बेचूँ, यानी कि एक तरीके से मैंने ये दस शेयर को ब्लॉक कर दिया ट्रेडिंग होने से। तो मार्केट में बचे कितने, नाइन्टी शेयर्स। तो नाइन्टी शेयर्स आपस में कुछ कुछ investors purchase sell purchase sell कर रहे हैं, हो सकता है ना ऐसा मेरे एग्जांपल में। तो इसका मतलब ये हुआ कि जो मार्केट कैपिटलाइजेशन कंपनी की पूरी की पूरी वो होगी total number of shares into P zero, यानी कि सौ शेयर इंटू पी जीरो। लेकिन फ्री फ्लोट कितनी है, यानी कि परचेज सेल जो फ्रीली हो पा रही है वो कितनी है, वो ये है कि सौ शेयर में से नाइन्टी शेयर्स जो हैं वो फ्री फ्लोट हैं, दस शेयर ब्लॉक हो गए हैं। क्यों? क्योंकि प्रमोटर के पास है और प्रमोटर कभी भी उसको बाय सेल नहीं करेगा, यानी कि कभी भी उसको सेल नहीं करेगा। तो नब्बे शेयर्स मार्केट में अवेलेबल है परचेज सेल करने के लिए। तो नाइन्टी शेयर्स जो हैं इनको जब आप पी जीरो से मल्टीप्लाई करोगे तो मार्केट कैप तो आएगा, लेकिन ऐसा मार्केट कैप कहलाता है फ्री फ्लोट मार्केट कैपिटलाइजेशन, यानी कि total number of shares minus promoter holding के शेयर्स इनटू पी जीरो। ये आपको दिया हुआ है nineteen point two zero crore. Target promoter holding है सेवेंटी फाइव परसेंट। सेबी की गाइडलाइंस को अगर पूरा करना है तो प्रमोटर की होल्डिंग परसेंटेज को सेवेंटी फाइव परसेंट लाना पड़ेगा, ठीक है। तो आगे सॉल्व करते हैं। Now promoter holding percentage into total number of shares is equal to promoter holding shares. सही बात है कि अगर मेरे पास कंपनी के दस परसेंट शेयर्स हैं और कंपनी में कुल मिला के ही सौ शेयर है, तो सौ share into ten percent is equal to ten shares होंगे मेरे पास। सिंपल मैथ्स। तो वही यहाँ पे भी लगाएंगे ये वाला फॉर्मूला लगा के कि promoter holding percentage into total number of shares is equal to promoter holding shares. तो eighty four percent into total number of shares is equal to sixty three lakh shares. ये भी दिया हुआ है सिक्सटी थ्री लाख और एटी फोर परसेंट भी दिया हुआ है। तो टोटल नंबर ऑफ शेयर आ जाएगा sixty three lakh upon eighty four percentage seventy five lakh shares. यानी कि प्रेजेंट पोजीशन क्या है कंपनी की? कंपनी की प्रेजेंट पोजीशन इस प्रकार है कि कंपनी में सेवेंटी फाइव लाख शेयर्स हैं कुल मिला के, प्रमोटर के पास सिक्सटी थ्री लाख शेयर्स हैं और माइनॉरिटी शेयर होल्डर्स के पास बारह लाख शेयर्स हैं। माइनॉरिटी शेयर होल्डर की होल्डिंग है ट्वेल्व लाख शेयर्स, प्रमोटर की होल्डिंग है सिक्सटी थ्री लाख शेयर्स। अब क्वेश्चन के रिक्वायरमेंट में आते हैं। क्वेश्चन हमसे मांग रहा है कि भैया PE रेशियो निकाल के दो। PE रेशियो निकालने का तरीका है कि सबसे पहले हम फ्री फ्लोट मार्केट कैप को उठाएंगे। Free float market cap is equal to nineteen point two zero crore rupees, seventy five lakh minus sixty three lakh into P zero nineteen point two zero crore, तो पी जीरो आएगा nineteen point two zero point twelve lakh. Since यहाँ पे करोड़ में चल रहा है मैटर, तो मैं ट्वेल्व लाख को कन्वर्ट कर दूंगा करोड़ में, यानी कि पॉइंट वन टू करोड़। तो finally rupees nineteen point two zero crore upon point one two crore shares, P zero आ जाएगा वन सिक्सटी रुपीज़ पर शेयर।
PE ratio के दो ही एलिमेंट होते हैं, एक होता है पी ज़ीरो यानी कि एम पी एस, दूसरा होता है ई पी एस। तो एम पी एस आ गया पी ज़ीरो। अब ई पी एस की बात करते हैं। यहाँ पे हमें पैट दिया हुआ है 4.8 करोड़, बट हमें ई एफ और ई एस एच नहीं दिया हुआ, तो हम यहाँ पे अज्यूम करेंगे कि पैट का मतलब ही ई एफ और ई एस एच है। ऐसा अज्यूम करने के बाद मेरा ई एफ और ई एस एच यानी कि पैट रहेगा 4.8 करोड़, तो ई पी एस आ जाएगा ई एफ और E S H upon number of equity shares. तो ई एफ और ई एस एच मेरा है rupees four point eight crore upon seventy five lakh shares यानी कि पॉइंट सेवन फाइव करोड़ शेयर्स। तो मेरा ई पी एस आ जाएगा six point four zero rupees पर शेयर। अब यहाँ पे जो मैंने अज्यूम किया है इस पर थोड़ी सी बात करनी है कि बहुत सारे क्वेश्चंस में मैं अलग-अलग तरीके के एजम्पशंस लेते आया हूँ। कहीं पर मैं लिया हूँ R is equal to E R, लेकिन पी ज़ीरो और आई वी ज़ीरो सेम नहीं है, यानी कि वो जो अजम्पशन है आर ई और ई आर उसका लिमिटेड यूज़ है। यहाँ पे मैंने अज्यूम कर लिया कि पैट और ई एफ और ई एस एच सेम है। तो एक बात का ध्यान रखना दोस्तों, और ये जो मेरी बात होने वाली है उसको ध्यान से सुनना, कि जो मैं कंसेप्ट आपको पढ़ा रहा हूँ, इनकम स्टेटमेंट पढ़ा रहा हूँ, आर ई ई आर पढ़ा रहा हूँ, आई वी ज़ीरो पी ज़ीरो पढ़ा रहा हूँ, एक कंसेप्ट इंटैक्ट है, ये कंसेप्ट एकदम ट्रू है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, कंसेप्ट में कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन जब आप क्वेश्चंस पे आते हो, क्वेश्चंस के डेटा पे आते हो, तो क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए कंसेप्ट को थोड़ा ट्वीक करना पड़ता है। ट्वीक का मतलब है कुछ ना कुछ अजम्पशन लेने पड़ते हैं कि वो क्वेश्चन सॉल्व हो जाए। ठीक है, टफ क्वेश्चंस वो होते हैं जिसमें बहुत ज़्यादा अजम्पशंस लेने पड़े। ठीक है, डेटा बहुत कम दिया हुआ है और रिक्वायरमेंट तक पहुंचने के लिए कुछ ना कुछ अजम्पशन लेने पड़ेंगे, कुछ ना कुछ दिमाग लगाना पड़ेगा कि क्वेश्चन के ऑब्जेक्टिव यानी कि आंसर तक पहुंच पाए। तो एक बात का ध्यान रखना कि जो कंसेप्ट मैं आपको पढ़ाता हूँ, यानी कि अगर आप आर ई को यूज़ करोगे तो आई वी ज़ीरो निकलेगा, ई आर एक्सपेक्टेड रिटर्न को यूज़ करोगे तो पी ज़ीरो निकलेगा, और ई एफ और ई एस एच अलग चीज़ होती है, पैट अलग चीज़ होती है, क्योंकि पैट में से सबसे पहले ट्रांसफ़र टू रिजर्व हटता है और उसके बाद प्रेफरेंस डिविडेंड हटता है, फिर जाके ई एफ और ई एस एच तक पहुंचते हैं। तो कभी भी पैट और ई एफ और ई एस एच को सेम नहीं मानना। तो ये जो मैं कंसेप्ट आपको पढ़ाते जा रहा हूँ, पढ़ाते आया हूँ और आगे भी पढ़ाऊँगा, ये कंसेप्ट में कोई दिक्कत नहीं है, कंसेप्ट हमेशा ट्रू रहेंगे, लेकिन क्वेश्चन को सॉल्व करते समय मुझे कुछ ना कुछ अजम्पशन लेने पड़ते हैं। आपका क्या काम है? आपका काम ये है कि आप कंसेप्ट्स को बहुत अच्छे से समझ लें और जब क्वेश्चन को सॉल्व कर रहे हैं और जब मेरे क्वेश्चंस को नोट डाउन कर रहे हैं, यानी कि मेरे क्वेश्चंस के आंसर्स को नोट डाउन कर रहे हैं, तो जहाँ जहाँ मैंने अज्यूम वगैरह लिखा है, मैं अलग अलग जगह अज्यूम वगैरह लिखता हूँ, तो इस अज्यूम को आपको बहुत केयरफुली नोट डाउन करना है और मेक श्योर करना कि ये मिस आउट ना हो जाए। मैं ऐसा इसलिए बोल रहा हूँ दोस्तों कि जब आप एग्ज़ाम टाइम में रिवीजन करेंगे, एग्ज़ाम टाइम में बुक्स को खोलेंगे और पढ़ना शुरू करेंगे, तो बहुत बार कंसेप्ट तो बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएगा, लेकिन जब क्वेश्चन सॉल्व करने बैठेंगे और आंसर से मैच करने की कोशिश करेंगे तो कहीं ना कहीं डिफ़िकल्टी फेस होगी कि लगेगा यार यहाँ पे ऐसा क्यों किए, यहाँ पे ऐसा क्यों किए, कंसेप्ट कुछ और तो नहीं, मैंने कंसेप्ट कुछ गलत तो नहीं पढ़ लिया, ये सब सवाल मन में आएंगे।
तो वहाँ पे बेस्ट तरीका ये है कि अगर आपके पास ये अज्यूम वगैरह नोटेड रहेगा अप्रोप्रिएट प्लेस में, जैसे कि यहाँ पे मैं ईपीएस निकालने जा रहा था तो यहाँ पर मैंने अज्यूम लिखा, कहीं पहले अज्यूम लिख के फिर यहाँ पे यूज़ नहीं किया, जहाँ पे यूज़र है वहाँ पे लिख दिया, या फिर जहाँ जहाँ पे इंपॉर्टेंट होता है वहाँ पहले स्टार्टिंग में लिख देता हूँ। तो अप्रोप्रिएट प्लेस में मैं लिखते आया हूँ, आप भी अप्रोप्रिएट में प्लेस पे लिखते जाइए, जिससे कि क्या होगा जब आप रिवीजन करने बैठेंगे या फिर मेरे आंसर्स को फिर से रीड करने बैठेंगे तो आपको समझ में आएगा कि हाँ कंसेप्ट तो सही है, लेकिन यहाँ पे इस पॉइंट ऑफ टाइम पे, यानी कि यहाँ पे ईपीएस निकालने के लिए हमको अज्यूम करना पड़ा PAT is equal to E F और ई एस एच। और धीरे धीरे जब आप क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करेंगे तो आपको भी ये क्लियर होते जाएगा कि कहाँ पे क्या अज्यूम करने से आंसर आएगा। तो फाइनली मैं अपने इस कहानी का एक समरी करता हूँ, एक समरी बताता हूँ कि आपको कंसेप्ट अच्छे से समझना है। कंसेप्ट समझने में, कंसेप्ट को याद रखने में, कंसेप्ट की नॉलेज में कोई दिक्कत नहीं है। क्वेश्चन सॉल्व करते समय हमें कंसेप्ट को थोड़ा ट्वीक करना पड़ता है, यानी कि अजम्पशंस लेने पड़ते हैं। तो अजम्पशंस का ध्यान रखना, प्रॉपरली नोट करना, जिससे कि एग्जाम टाइम में डिफिकल्टी फेस ना हो। ठीक है, चलो क्वेश्चन पे वापस आते हैं। EPS is equal to E F और E S H upon number of equity shares वगैरह किए थे तो 6.40 पर शेयर ईपीएस आ गया था। अब सिंस मेरे पास ईपीएस भी है और एमपीएस भी है, यानी कि पी ज़ीरो है, तो मेरा पी रेशो आ जाएगा 160 अपॉन 6.4, पी रेशो आ जाएगा 25 टाइम्स। तो पी रेशो टाइम्स में रहता है तो 25 टाइम्स 25। दूसरा मुझे निकालना है बोनस रेशियो। ठीक है, अब बोनस रेशियो के लिए हमें पोजीशन डिस्कस करनी पड़ेगी जो थोड़ी देर पहले डिस्कस की है कि हमारे पास यानी कि कंपनी के पास टोटल नंबर ऑफ शेयर्स हैं 75 लाख, जिसमें से प्रमोटर के पास है 63 लाख और माइनॉरिटी के पास है 12 लाख शेयर्स। यानी कि परसेंटेज में बोलेंगे तो प्रमोटर के पास 84 परसेंटेज, माइनॉरिटी के पास 100 माइनस एटी फोर परसेंटेज यानी कि 16 परसेंटेज। टारगेट क्या है? हमारा टारगेट है कि प्रमोटर के पास सिर्फ 75% शेयर्स हो। नंबर ऑफ शेयर से मतलब ही नहीं है, सेबी को नंबर ऑफ शेयर से मतलब ही नहीं है, सेबी को परसेंटेज से मतलब है कि 75% प्रमोटर के पास होल्डिंग होनी चाहिए। इसका मतलब ये निकलेगा कि but promoter holding shares will remain same because bonus shares will be given to minority share holders only. Question में यहाँ पे लिखा है कि ये करने के लिए, यानी कि अपना होल्डिंग को रेस्ट्रिक्ट करने के लिए 75% पे बीओडी ने ये डिसीजन लिया कि हम बोनस शेयर देंगे माइनॉरिटी वालों को। तो अगर आप माइनॉरिटी वालों को शेयर्स देंगे, यानी कि प्रमोटर को कोई शेयर्स नहीं देंगे, जब प्रमोटर को कोई शेयर नहीं देंगे तो promoter holding in shares will remain same, यानी कि 63 लाख शेयर्स प्रमोटर के पास पहले भी थे और अभी भी रहेंगे, बस परसेंटेज चेंज हो जाना चाहिए, 75% हो जाना चाहिए। तो यहाँ पे हम वही वाला फॉर्मूला यूज़ करेंगे, यानी कि promoter holding percentage into number of shares equal to promoter holding shares. तो 75% मुझे टारगेट है होल्डिंग का, total number of shares multiply कर देंगे is equal to 63 lakh shares.
प्रमोटर के पास रहेंगे। तो टोटल नंबर ऑफ शेयर्स हो जाने चाहिए कंपनी के 84 लाख, ठीक है। तो बोनस शेयर इशू होने के बाद कंपनी के टोटल नंबर ऑफ शेयर्स हो जाएंगे 84 लाख। तो रिवाइज पोजीशन का मतलब है after bonus 84 lakh shares company के हैं, प्रमोटर के पास 63 लाख शेयर्स हैं, माइनॉरिटी के पास माइनॉरिटी के पास 84 माइनस 63 यानी कि बैलेंस शेयर्स हो जाएंगे, यानी कि 21 लाख शेयर्स माइनॉरिटी के पास आ जाएंगे। तो 21 plus 63 is equal to 84। पहले कितने थे माइनॉरिटी के पास, तो 12 लाख शेयर्स थे। तो बोनस शेयर्स कितने दिए गए, 9 लाख शेयर्स दिए गए। तो बोनस शेयर्स 9 लाख शेयर्स दिए गए, प्रमोटर के पास 63 थे, 9 lakh shares plus 12 lakh share जो पहले माइनॉरिटी शेयर होल्डर के पास थे, यानी कि 21 लाख शेयर्स, तो 21 plus 63 is equal to 84। अब बोनस रेशियो को डिस्कस करेंगे। तो एग्जिस्टिंग शेयर्स 12 लाख थे, बोनस शेयर्स मिले 9 लाख, यानी कि एक शेयर के पीछे कितना बोनस शेयर मिला, तो 9 बाई ट्वेल्व इंटू वन यानी कि पॉइंट सेवन फाइव शेयर मिला। तो बोनस रेशियो रहेगा point seven five is to one, यानी कि एक शेयर अगर माइनॉरिटी शेयर होल्डर के पास था तो उसे पॉइंट सेवन फाइव शेयर और मिल जाएगा। तो this is your bonus ratio point seven five is to one. तीसरा है market price of the share before and after the issue bonus shares, मतलब हमें एम पी एस यानी कि पी जीरो निकालना है before bonus and after bonus. Before bonus तो हम निकाल चुके थे 160 पर शेयर, थोड़ी देर पहले हमने निकाला यहाँ पे, ये हमने यहाँ पे निकाला जब हमको पी रेशियो वगैरह निकालना था, तो यहाँ पे हमारा 160 रुपीज़ पर शेयर आया। तो बिफोर बोनस में तो दिक्कत नहीं है, आफ्टर बोनस देखते हैं। आफ्टर बोनस के लिए क्वेश्चन की एक लाइन है, P ratio remain same after the bonus, यहाँ पे लिखा हुआ है maintaining the same P ratio. इस लाइन का काम अभी आएगा कि कंपनी का पुराना पी रेशियो यानी कि पी रेशियो आफ्टर बोनस और पी रेशियो बिफोर बोनस दोनों सेम रहेंगे, ठीक है। तो पी रेशियो आफ्टर बोनस कैसे निकलेगा, वो निकलेगा पी जीरो आफ्टर बोनस जो हमें चाहिए और E P S after bonus हमें निकालना पड़ेगा। तो पी रेशियो आफ्टर बोनस तो मेरे पास है, कैसे है, P ratio before bonus 25 times वो यूज़ कर लूँगा। पी जीरो मुझे निकालना है, ई पी एस मुझे निकालना पड़ेगा आफ्टर बोनस। तो E P S after bonus निकलेगा ई एफ और E S H upon number of equity shares, तो 4.80 करोड़ रुपीस अपॉन 84 लाख शेयर्स, क्योंकि अभी कंपनी के टोटल नंबर ऑफ शेयर्स बढ़ चुके हैं, वो हो चुके हैं 84 लाख। तो 4.80 करोड़ अपॉन 0.84 करोड़ शेयर्स, 5.71 पर शेयर आपका आ जाएगा ई पी एस आफ्टर बोनस। तो सिंपली आप फॉर्मूला यूज़ कर लेंगे P ratio equal to P zero upon five point seven one, तो पी जीरो आफ्टर बोनस रहेगा Twenty five into five point seven one तो आपका आ जाएगा one forty two point seven five per share P zero. तो बिफोर वन सिक्सटी था और after one forty two point seven five हो गया। Free float market cap of the company after the bonus share, तो free float market cap after the bonus निकलेगा total shares minus promoter shares into P zero after bonus. तो eighty four lakh minus sixty three lakh into one forty two point seven five per share, ये अभी हमने निकाला, तो आ जाएगा two nine nine seven point seven five lakh और twenty nine point nine seven seven five crore rupees. ठीक है, तो इस तरीके से सॉल्व होता है आपका Bonus Shares का क्वेश्चन। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम अलग-अलग अप्रोचेस या अलग-अलग मॉडल्स डिस्कस करने जा रहे हैं Equity Valuation के। अभी तक हम लोगों ने डीडीएम वगैरह यूज़ किया, यानी कि अलग-अलग मॉडल्स यूज़ किया, जैसे कि constant growth DDM, multi period DDM, no growth DDM, single period DDM etcetera. तो हमने अलग-अलग मॉडल्स यूज़ किए Equity Valuation के, यानी कि शेयर की प्रेजेंट वैल्यू निकालने के, शेयर की प्रेजेंट वैल्यू यानी कि मार्केट प्राइस निकालने के, जो दो तरीके से आ सकती है। एक आ सकती है इंट्रिंसिक मार्केट प्राइस जिसे आई वी ज़ीरो कहा जाता है, और एक होती है एक्चुअल मार्केट प्राइस जिसे पी ज़ीरो कहा जाता है। इतना हमने सीखा डी डी एम वगैरह यूज़ करके। अब हम अलग-अलग तरीके सीखेंगे, यानी कि अलग-अलग अप्रोचेज या मॉडल सीखेंगे सेम यही काम करने का, यानी कि आई वी ज़ीरो निकालने का या पी ज़ीरो निकालने का। ठीक है, तो सबसे पहले एक कॉम्बिनेशन ऑफ मॉडल देखेंगे which is P multiple approach या फिर नो ग्रोथ डी डी एम, जो कि मैं पहले डिस्कस कर चुका हूँ, एंड अर्निंग ग्रोथ मॉडल। तो आने वाले कुछ कुछ क्वेश्चंस हैं जो दोनों पे बेस्ड हैं, मतलब उसमें दोनों की रिक्वायरमेंट है। PE Multiple Approach का भी नॉलेज चाहिए, यानी कि नो ग्रोथ डी डी एम का भी, और अर्निंग ग्रोथ मॉडल का भी। ठीक है, तो ये कॉम्बिनेशन ऑफ अप्रोच है। तो ये ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूँ, एक बार रिवाइज करा लेता हूँ। नो ग्रोथ डी डी एम में हमने क्या पढ़ा था? नो ग्रोथ डी डी एम में पढ़ा था कि सिंस वर्ड लिखा है नो ग्रोथ, मतलब जी ज़ीरो परसेंट है, कोई ग्रोथ नहीं होगी। कोई ग्रोथ नहीं का मतलब यहाँ पे कि कोई रिटेंशन ऑफ मनी नहीं होगा। इसका मतलब ई एफ और ई एस एच और इक्विटी डिविडेंड बराबर होंगे, यानी कि कंपनी जितना भी पैसा कमा रही है, जितना भी उसका ई एफ और ई एस एच आ रहा है, पूरा का पूरा बांट दे रही है डिविडेंड के रूप में, कुछ भी पैसा रिटेन नहीं कर रही। तो अगर रिटेन नहीं करेगी तो ग्रो नहीं करेगी। ठीक है, तो यहाँ पे ई पी एस और डी पी एस सेम है, यानी कि अर्निंग पर शेयर और डिविडेंड पर शेयर सेम है। यहाँ पे अगर रेशियो की बात करेंगे तो यहाँ पे hundred percent dividend pay out ratio यानी कि डी पी आर है और ज़ीरो परसेंट रिटेंशन रेशियो है।
फिर हमने फॉर्मूले देखे थे कि required rate of return R E का फॉर्मूला सीखा था, required return upon intrinsic value into hundred. ये वाला फॉर्मूला मैंने पोर्टफोलियो मैनेजमेंट बताया था, इसी को यूज़ करके मैंने Equity Valuation में अलग अलग फॉर्मूले याद कराए कि यहाँ पे आपका आर ई का फॉर्मूला होगा डी पी एस वन यानी कि D one upon I V zero into hundred, क्योंकि रिटर्न के रूप में यहाँ पे सिर्फ डिविडेंड मिलेगा, कैपिटल अप्रिसिएशन नहीं मिलता इन्फानाइट पीरियड डी डी एम में, यानी कि नो ग्रोथ में नहीं मिलता। तो यहाँ पे पहला फॉर्मूला आएगा D one upon R E into hundred, यहाँ पे डी वन की जगह मैं E P S one upon R E into hundred लिख सकता हूँ। तो दो फॉर्मूले ये याद कर रहे थे। Note if R E not given then assume R is equal to E R. तो अगर आपको क्वेश्चन में आर ई नहीं दिया रहेगा तो आप आर ई और ई आर को अज्यूम कर सकते हो इक्वल है, तो दो फॉर्मूले और आ जाएंगे, I V zero equal to D one upon E R into hundred और I V zero is equal to E P S one upon E R into hundred. Also एक और फॉर्मूला डिराइव किया था कि ई आर का मतलब क्या होता है, D P S one upon P zero into hundred, जो रिटर्न मिलेगा actual return upon P zero into hundred, तो E P S one upon P zero into hundred लिख सकते हैं, यानी कि E P S one upon M P S into hundred, यानी कि earning by price into hundred. तो पांचवा फॉर्मूला था R E is equal to E R is equal to one by P ratio, ये भी यूज़ कर सकते हो। यहाँ पे मैंने आपको केयरफुल रहने को कहा था और इंपॉर्टेंट नोट लिखवाया था कि यहाँ पे एक प्रॉब्लम है कि अगर E R R E same है तो P zero should be equal to I V zero, but here it is not the case, P zero is not equal to I V zero. तो therefore there is a limited use of this assumption of E R and R E in no growth D D M, और बाकी डी डी एम में भी मैंने बताया था कि जहाँ जहाँ पे आपको E R R E same लेना है but P zero I V zero same नहीं लेना है। इतना तो मैंने आपको रिवाइज करवाया था। और ये भी बताया था वहाँ पर कि no growth D D M is also called PE multiple approach. अब कुछ एक्स्ट्रा बताने वाला हूँ और ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो ध्यान दीजिएगा। एक्स्ट्रा ये है कि since no growth D D M comes under infinite period D D M, यहाँ पे पीरियड इन्फिनिटी है। मैंने जब आपको एक टाइप्स ऑफ डी डी एम या कि कितने तरीके के डी डी एम हो सकते हैं बताया था, वहाँ पर मैंने बताया था कि single period, multi period, infinite period. फिर इन्फानाइट पीरियड में तीन बताए थे, no growth, constant growth, multiple growth. Infinite period का मतलब ये होता है कि वो डिविडेंड डिस्काउंट मॉडल के अंदर में रिटर्न के रूप में सिर्फ डिविडेंड मिलेगा, कैपिटल अप्रिसिएशन नहीं मिलेगा। मतलब उस शेयर को आप कभी बेचोगे नहीं, ज़िंदगी भर वो शेयर आपके पास रहेगा और आपको डिविडेंड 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 मिलता रहेगा। ठीक है, तो नो ग्रोथ डी डी एम के अंदर में ऐसा है कि पीरियड इन्फानाइट है, मतलब पीरियड का कोई अंत नहीं है। तो अगर टाइमलाइन देखेंगे तो टाइमलाइन कुछ इस प्रकार से होगी कि जीरो पे में डी जीरो, डी वन, फिर आगे डी टू, फिर D three up to D N. वैसे ई पी एस भी रहेगा, E P S zero, E P S one, E P S two, E P S up to E P S N.
क्यों? क्योंकि डी और ईपीएस सेम है, यानी कि डीपीएस और ईपीएस सेम है। नो ग्रोथ के अंदर में डीपीएस और ईपीएस सेम होता है। कई बार बता चुका हूँ, अभी भी रिवाइज करवाया कि नो ग्रोथ डीडीएम में डीपीएस और ईपीएस सेम है, जितना कमाया यानी कि ईपीएस उतना बांट दिया यानी कि डीपीएस। ये दोनों तो आपस में इक्वल होते ही हैं, यानी कि डीपीएस और ईपीएस तो इक्वल हैं ही। लेकिन इंपॉर्टेंट बात आ रही है कि no growth DDM also assumes कि D zero, D one, D two सब आपस में बराबर है, यानी कि E P S zero, E P S one, E P S two, E P S N आपस में बराबर है। ये ऐसा इसलिए है क्योंकि ये जो फॉर्मूला आप यूज़ कर रहे हो, जैसे कि I V zero is equal to D one upon R E, I V zero is equal to E P S one upon R E, I V zero is equal to D one upon E R, I V zero is equal to E P S one upon E R, ये जो मैंने फॉर्मूले बताया अभी, ये जो फॉर्मूला आप यूज़ कर पा रहे हो ना आई वी ज़ीरो वगैरह के, ये तभी यूज़ कर पा रहे हो जब आने वाले डिविडेंड्स सेम है, क्योंकि इन्फानाइट पीरियड है, कोई अंत नहीं है पीरियड का और डिविडेंड मिलता जाएगा। तो इन सारे डिविडेंड जो अंत तक मिल, मिलता रहेगा, मतलब इन्फानाइट तक मिलता रहेगा, उसकी प्रेजेंट वैल्यू निकालने के लिए जो परपेचुइटी हमने मॉडल यूज़ किया, वहाँ पे D zero, D one, D two, D N सब बराबर होंगे आपस में, तभी वो फॉर्मूला काम करेगा, वरना नहीं करेगा। यानी कि आने वाले डिविडेंड्स एंडलेस हैं और आने वाले डिविडेंड्स इक्वल भी हैं, तब जाके वो फॉर्मूले काम आएंगे। तो सिंस यहाँ पे डिविडेंड्स और ईपीएस आपस में सेम है, तो D zero is equal to D one equal to D two equal to D N भी होगा, which will also be equal to E P S zero, E P S one, E P S two, E P S N. ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है, ये बात आपको अच्छे से याद रखनी है नो ग्रोथ डीडीएम की, ठीक है। ये सब आपस में इक्वल होते हैं। चलो आगे बढ़ता हूँ। अब मैं बताऊंगा earning growth model. Earning growth model में फॉर्मूला है पी वी यानी कि present value is equal to E P S one upon R minus G, यानी कि आने वाला पीरियड का E P S upon R minus G. कहीं ना कहीं ये कांस्टेंट ग्रोथ डीडीएम जैसा दिख रहा है, बस यहाँ पे डी वन नहीं लिखा, यहाँ पे ई पी एस वन लिखा है, यानी कि E P S zero into one plus G upon R minus G. अब आर का वैल्यू कुछ भी हो सकता है, यानी कि आर ई भी हो सकता है और ई आर भी हो सकता है। अगर आप आर की वैल्यू आर ई लोगे तो आपका प्रेजेंट वैल्यू आएगा, लेकिन वो आई वी ज़ीरो होगा। अगर आर की वैल्यू अगर आप ई आर लोगे एक्सपेक्टेड रिटर्न तो पी ज़ीरो आएगा। तो इस तरीके से काम करता है अर्निंग ग्रोथ मॉडल, जो कि एक तरीके का कांस्टेंट ग्रोथ डीडीएम का काम कर रहा है, बट वहाँ पे डिविडेंड डिस्काउंट नहीं हो रहे हैं, ईपीएस डिस्काउंट हो रहे हैं, ठीक है। चलिए इसका एक क्वेश्चन देख लेते हैं।
Given the following information, current dividend पाँच रुपये, करंट डिविडेंड मतलब D zero, discount rate ten percent दिया हुआ है, ग्रोथ रेट टू परसेंट यानी कि जी दिया हुआ है। Calculate the present value of the stock, ठीक है। तो डी जीरो पाँच रुपये पर शेयर, डिस्काउंट रेट का मतलब यहाँ पे ई आर है टेन परसेंट के पॉइंट वन जीरो, और ग्रोथ रेट आपको दिया हुआ है point zero two, present value यानी कि पी जीरो मांग रहा है। पी जीरो क्यों मांग रहा है? क्योंकि यहाँ पे ई आर दिया हुआ है और ई आर को जब यूज़ करोगे तो पी जीरो आएगा, प्रेजेंट वैल्यू आएगी लेकिन प्रेजेंट वैल्यू पी जीरो के बराबर होगी। तो जैसा कि मैं पहले भी बताते आया हूँ, ग्रोथ रेट सिंगल दिया हुआ है क्वेश्चन में, मतलब ग्रोथ रेट फिक्स्ड है यानी कि एक कांस्टेंट है, यानी कि एक कांस्टेंट ग्रोथ डीडीएम का क्वेश्चन है, जहाँ पे फॉर्मूला यूज़ करोगे P zero is equal to D one upon E R minus G, ठीक है, D zero one plus G upon E R minus G, five into one plus zero point zero two upon point one zero minus zero point zero two, P zero आ जाएगा sixty three point seven five rupees. तो पहला पार्ट तो निकल आया sixty three point seven five. दूसरा पार्ट है is the stock over valued if price is forty rupees, R O E eight percent, E P S three, show your calculation under P multiple approach and earning growth model. तो दोनों को कॉम्बिनेशन में पूछ रहा है, इसलिए मैं दोनों को कॉम्बिनेशन में पढ़ाया। क्या क्या दिया हुआ है आपको? दिया हुआ है P zero forty, R O E return on equity का मतलब ई आर होता है eight percent, E P S zero दिया हुआ है थ्री पर शेयर, ग्रोथ टू परसेंट। तो आप देखोगे तो डिविडेंड की यहाँ पे बात नहीं करेंगे, डिस्काउंट रेट तो अलग से निकाल के दिया हुआ है यहाँ पे एट परसेंट, तो ग्रोथ रेट को मैं यूज़ करूँगा आगे टू परसेंट, ठीक है। पहला आ रहा है PE Multiple Approach यानी कि no growth D D M. P E multiple approach में हम लोग ई आर और आर ई सेम मानेंगे यानी कि एट परसेंट, लेकिन P zero I V zero same नहीं होगा, और यहाँ पे ग्रोथ रेट जीरो परसेंट होगी, मतलब ये जो जी है मुझे अभी तो काम नहीं आएगा। तो यहाँ पे मैं चौथा फॉर्मूला यूज़ करूँगा which is I V zero is to E P S one upon E R into hundred, यानी कि यहाँ पे I V zero E P S zero upon E R into hundred भी हो सकता है। ये तो मैं सिखा रहा था, ई पी एस वन लिखो या ई पी एस जीरो लिखो, नो ग्रोथ डी डी एम यानी कि PE Multiple Approach में सेम बात है, क्योंकि E P S zero is equal to E P S one is equal to E P S two up to E P S N, मतलब ई पी एस सेम रहेगा नो ग्रोथ डी डी एम में या फिर PE Multiple Approach में। तो यहाँ पे मैं ई पी एस जीरो भी ले सकता हूँ, ई पी एस वन भी ले सकता हूँ, दोनों बराबर हैं। तो I V zero is equal to rupees three, तो रुपीज़ थ्री मेरा ई पी एस जीरो दिया हुआ है, upon eight into hundred thirty seven point five, तो I V zero is less than P zero, तो स्टॉक इज ओवर वैल्यूड दिख रहा है क्योंकि पी जीरो ज़्यादा है आई वी जीरो से। तो ये प्राइस का डिसीजन टेबल के थ्रू निकाला।
सेकेंड है earning growth model. Earning growth model में भी अज्यूम करेंगे आर ई और ई आर बराबर है, लेकिन P zero I V zero के बराबर नहीं है। तो यहाँ पे फॉर्मूला यूज़ करेंगे I V zero to E P S one upon R E minus G, यानी कि E P S zero into one plus G. यहाँ पे मेरा ई पी एस वन होगा rupees three per share into one plus zero point zero two upon point zero eight minus point zero two, fifty one rupees per share. तो I V zero is more than P zero, यानी कि fifty one rupees more than forty rupees, share is under valued. तो पहले केस में ओवर वैल्यू आया PE Multiple Approach में, और अर्निंग ग्रोथ मॉडल में अंडर वैल्यूड आया। तो इस क्वेश्चन की खास बात क्या थी? इस क्वेश्चन की मेन बात ये थी कि स्टूडेंट कंफ्यूज होते हैं ईपीएस में कि सर आपने यहाँ पे ईपीएस वन पहले केस में थ्री रुपीज़ ले लिया और दूसरे में आपने यहाँ पे ग्रोथ से क्यों मल्टीप्लाई कर दिया। तो इसका मेन कारण ये है कि जब हम नो ग्रोथ डीडीएम पढ़ रहे हैं, यानी कि PE Multiple Approach पढ़ रहे हैं, तो वहाँ पे सारे ईपीएस आने वाले सेम होने वाले हैं आपस में। तो ईपीएस ज़ीरो और ईपीएस वन दोनों सेम है, ठीक है, तो इसलिए मैंने थ्री लिया। लेकिन ऐसा अर्निंग ग्रोथ मॉडल में नहीं है। अर्निंग ग्रोथ मॉडल में ईपीएस वन का मतलब EPS zero to one plus G ही होगा, यानी कि रुपीज़ थ्री पर शेयर को मल्टीप्लाई करेंगे one plus zero point zero two से, ठीक है। तो ये इस क्वेश्चन की मेन बात थी आपका ईपीएस समझना कि नो ग्रोथ डीडीएम में ईपीएस ज़ीरो ईपीएस वन आपस में बराबर होते हैं, लेकिन अर्निंग ग्रोथ मॉडल में ऐसा नहीं है। अर्निंग ग्रोथ मॉडल में अगर ईपीएस वन निकालना है तो निकलेगा EPS one is equal to EPS zero into one plus G करके, ठीक है। तो इस तरीके से आपका PE Multiple Approach and earning growth model का क्वेश्चन सॉल्व होता है।